नमस्कार जी, मैं मंजू। आज जनवरी की 25 तारीख है और करीब तीन हफ़्ते पहले मैंने वीडियो नंबर 304 बनाया था तो जिसमें मैंने cosmos को cutting से grow karna sikhaya था और बताया था कि cutting से तैयार प्लांट में jaldi flowers आते हैं। तो फिर उस वीडियो में मुझे एक कमेंट मिला था शीतल जी का, तो उन्होंने कहा था कि मैंने coreopsis की, मैंने उस वीडियो में बताया था कि खूब सारी कई पौधों की आप cuttings लगा सकते हैं, तो coreopsis की भी बताया था। तो शीतल जी ने कहा था कि मैंने ट्राई किया पर सक्सेस नहीं मिली। तो हालांकि मैं इस पर पहले भी cutting इसकी लगा चुकी हूँ, पर फिर मैंने उनसे प्रॉमिस किया था चलो मुझे याद रहेगा तो मैं cutting grow करके दिखाऊंगी। तो शायद हाँ, वो ये वीडियो जो मैंने डाला था 29 December को डाला था, तो उसके तीन चार दिन बाद पता नहीं दो तीन या चार को मैंने जनवरी को मैंने वो cutting लगाई है। और उसके साथ साथ एक cutting मैंने और coreopsis की cutting के साथ साथ मैंने एक Annual Chrysanthemum की भी लगाई। Annual Chrysanthemum ये कह रही हूँ मैं, ये वाले flowers हैं जो देख रहे हैं आप, तो इनकी भी एक cutting मैंने लगाई। तो अभी आ, देखते हैं हम क्या रिज़ल्ट रहते हैं, मैंने चेक नहीं किया है क्योंकि cuttings जो मुझे वो अच्छी हालत में दिख रही हैं। कुछ दिन पहले तो वो जैसे मरी जैसी हालत में हो गई थी, मुरझाई हुई थी, और कुछ दिनों से मुझे वो अच्छे से दिख रही हैं। तो कई बार ऐसे भी होता है रूट्स जब आने वाली होती हैं तब भी cuttings जो लंबे टाइम तक फ्रेश दिखती हैं, नई आई होती हैं, आने वाली होती हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि cuttings जो रूट्स बनती नहीं है जब तक cutting हरी रहती है तो पत्ते भी हरे दिखते हैं, और फिर जब रूट्स नहीं बनती हैं और cutting जब ड्राई होने लगती है तो उसके पत्ते भी सूख जाते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं क्या results हैं उनके। और cutting से लगाए हुए प्लांट्स का एक फ़ायदा ये रहता है कि जो छोटी हाइट के प्लांट पसंद करते हैं तो cutting से जब हम तैयार करते हैं इस तरह के प्लांट्स तो उनकी हाइट सीड से लगाए हुए पौधों से थोड़ी कम होती है और फूल भी jaldi आते हैं। हाँ, एक चीज़ और मैं शेयर करना चाहूँगी। अभी आप पूछोगे कि ये इसकी Annual Chrysanthemum की अभी हम cutting लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। तो जब cutting से प्लांट तैयार हो जाता है और मैंने बताया ना फूल भी jaldi आते हैं, तो जब 40 डिग्री टेम्परेचर रहता है तो मैंने देखा है कि इसके फूल जो बाद में पौधे तैयार होते हैं, जहाँ सीड से भी कोई हम तैयार करते हैं, जहाँ cutting से भी बाद में तैयार होते हैं, तो 40 डिग्री टेम्परेचर तक ये खिलते रहते हैं। तो बिल्कुल आप इसे लगा सकते हैं और coreopsis को भी लगा सकते हैं। तो चलिए देखिए क्या results हैं इनके।
तो ये मैंने दो कटिंग ये Coreopsis की लगाई है और ये इसकी Annual Chrysanthemum की लगाई है। तो coreopsis की तो आप जानते ही हैं, जब प्लांट ग्रो होता है सीड से नीचे बहुत बड़े बड़े पत्ते होते हैं और उस पर एक वीडियो भी बनाया था मैंने कैसे पत्ते हटा के जल्दी उसकी ग्रोथ करनी है। तो वो अब उस पर मेरे फूल आने वाले हैं, बर्ड्स पूरे बन गए हैं। तो अब चलिए पहले इसको, वैसे तो गिल्ला है, फिर मैं फिर भी थोड़ा सा गिल्ला और कर लेती हूँ ताकि हमारी रूट्स जब हम निकालें तो आराम से निकल जाएं और डैमेज ना हो। तो पहले हम ये coreopsis की निकालते हैं। पेन को थोड़ा सा परे कर लेती हूँ मैं, शार्प चीज़ से ऐसे निकालना है ताकि अगर बन रही होंगी तो भी ठीक है, नहीं बन रही होंगी तो भी ठीक है। पर देखते हैं ना कि अभी हरी दिखने लगी है, जहाँ तो बनने वाली होंगी और जहाँ फिर दोनों में से कुछ एक चीज़ हो सकती है ना। ये देखिए, ये निकाली तो मैंने आराम से, कोई टूट गई होगी तो मैं बोल नहीं सकती। तो ये इसकी cutting जो रूट्स बनना ये स्टार्ट हो गई है। तो मैं इसे धो के दिखाती हूँ। तो ठंड का मौसम होता है, ठंड के मौसम में है जो रूट्स बनने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है। ये देखिए, ये आप इस तरह से बना सकते हैं ये coreopsis की। तो शीतल जी आपने देख लिया होगा, तो एक बार फिर से ट्राई कर लीजिए ये। तो ये चलिए इसी में मैं लगा देती हूँ दोबारा। और cutting लगा के अपनी छाया वाली जगह में रखना है। तो अभी ये छाया वाली जगह में थे तो बड़े फ्रेश दिख रहे थे, अभी मैंने ये धूप में रखे वीडियो बनाने के लिए, तो ये पत्ते थोड़े से मुरझाने जैसे लगे। तो कोई चक्कर नहीं, अभी कुछ दिन जो अच्छे से रूट्स बन जाएंगे तो छाया में ही रखना है, या फिर ट्रांसप्लांट कर दीजिए जैसे मैंने रूट निकाले। अब इसको देखते हैं हम, ये जो हमारा Annual Chrysanthemum है, तो इसको भी थोड़ा सा परे से पेन लेके शार्प चीज जिससे भी निकालोगे, हल्के से मिट्टी को ना ऊपर करना है। तो अब देखते हैं इसमें बनी है कि नहीं बनी है। जो भी रिजल्ट होगा, बनी होंगी तो भी ठीक है, नहीं बनी होंगी तो भी ठीक है, तो हमें एक आइडिया तो हो जाएगा ना। हाँ, इसकी अच्छी खासी रूट्स बन गई, दोनों बराबर लगाया। ये देखिए इतनी लंबी लंबी रूट्स इसकी बन गई है। तो मैं इसको धो के दिखाती हूँ पौधे को, और इसके कट लगा हिस्सा भी दिखाती हूँ। कहीं आप ये ना सोचो कि ये सीड से तैयार प्लांट होगा, क्योंकि ये cutting देख ही रहे हैं ना। तो धो के दिखाती हूँ मैं। ये जो धोया हुआ हिस्सा होता है ना वो अलग से दिखता है। तो ये मैंने धो दिया है और ये कट लगा हिस्सा, ये ये देखिए, ये कट, ये कट वाला हिस्सा ये दिख रहा है आपको, ऐसे ऐसे कट, और कट के चारों तरफ ये इतनी बड़ी बड़ी रूट्स आ गई हैं। तो coreopsis की सेम डे मैंने लगाई है, पता नहीं तीन चार को जनवरी को लगाई होंगी। मैंने डेट कहीं नोट तो की हुई है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, दिख नहीं रहा वो मुझे, मैंने कहाँ नोट कर दिया। तो ये देखिए इस पर कितनी बड़ी बड़ी रूट्स आ गई हैं।
तो ये देखा तो इसको मैं अब कहीं भी grow कर सकती हूँ। अभी तो मैंने रूट्स निकाली हैं, अभी थोड़ा इसको शौक लगा होगा, अभी दो चार दिन उसी में रखूँगी, थोड़ा छाया वाली जगह में रखूँगी। फिर इसको कहीं भी हम किसी भी बैग में, छोटे से बैग में, नमकीन बैग में, या कहीं भी नमकीन वाला छोटा सा होता है ना, उसमें भी हम लगा सकते हैं एक पौधा। तो ये बाद में हमारे फूल देगा। तो ये देखा, मैंने दो तरह की दिखा दी है आपको, प्लांट्स दिखा दिए हैं। इस टाइम आप उनकी रूट्स जो हैं आराम से बना सकते हैं। Coreopsis में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और ये Annual Chrysanthemum तो बहुत ही इतनी सारी रूट्स बनी है, तो मुझे नहीं याद कि मैंने फ़र्स्ट टाइम इसको cutting से लगाया या पहले भी लगा चुकी हूँ, पर अभी जो रूट्स देख के लग रहा है कि ये तो इसको लगाना बहुत ही इजी है और कट करके आप कहीं भी अभी लगा सकते हैं। जब अपने अड़ोसी पड़ोसी के यहाँ प्लांट्स बने हैं तो वहाँ से ले आइए cutting. Cutting जो आपने लेनी है नरम मुलायम नाजुक टिप से ऊपर से लेनी है। तो इनके फूल बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो एक प्लांट में मेरे इतने बड़े बड़े, ये देखिए, ये Annual Chrysanthemum का, ये पता नहीं किस चीज़ ने कट कर दिया ये फूल, गार्डन का कोई दुश्मन। कितना सुंदर फूल। नमस्ते जी, शुक्रिया।